नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है electrical Acharya में। क्या आपके साथ भी ऐसी समस्या आ रही है कि पहले तो आपका fan काफ़ी तेज चलता था, लेकिन अब कुछ दिनों से वो काफ़ी स्लो हो गया है? तो इसका मेन कारण हो सकता है कि आपके fan का जो कंडेंसर है, यानी कि जो capacitor है, वो वीक हो गया हो। तो इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताऊंगा कंडेंसर को चेंज करने का, क्योंकि इस समय कोविड का टाइम चल रहा है और लोग बाहर से टेक्नीशियन को बुलाने में थोड़ा सा हिचकिचा रहे हैं। तो मैं जो तरीका आपको बताऊंगा उस तरीके से आप बहुत ही आसानी से कंडेंसर बदल सकते हैं, वो भी खुद से ही, ठीक है। तो चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस fan का स्विच बंद कर देना है और हो सके तो इस रूम की जो मेन एमसीबी है उसको भी बंद कर देना है। उसके बाद हम क्या करेंगे, किसी सीढ़ी की मदद से या फिर एक मजबूत टेबल की मदद से हम इस पंखे तक पहुंचेंगे, ठीक है। क्योंकि हमें इस पंखे का कंडेंसर बदलना है तो हमें इसकी हाइट तक पहुंचना है, ठीक है। तो उसके लिए आप किसी भी सीढ़ी का या फिर एक मजबूत टेबल का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं फटाफट से वो सेटअप करता हूँ, फिर मैं आपको अगला स्टेप बताता हूँ। तो फाइनली मैं fan की हाइट तक पहुंच गया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मुझे कंडेंसर दिख रहा है और मुझे कंडेंसर को खोलने के लिए इस कैप को ऊपर करना होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक स्क्रू दे रखा है, तो मुझे इस स्क्रू को खोलना पड़ेगा। उसके बाद मैं इस कैप को ऊपर की तरफ कर दूंगा, ठीक है। तो किसी भी टेस्टर की मदद से आप इसको खोल सकते हैं, ठीक है। तो अब मुझे कंडेंसर अच्छी तरीके से दिखने लगा है और अब मैं क्या करूंगा, इस कंडेंसर को बाहर निकालूंगा और इस पे लिखी हुई वैल्यू को देखूंगा, ठीक है। क्योंकि मुझे कंडेंसर बदलना है तो मुझे उतनी ही वैल्यू का लेके आना है जितनी वैल्यू का इस पे कंडेंसर पहले से लगा हुआ है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा है 2.25 माइक्रोफैराड, तो मुझे इतनी वैल्यू का कंडेंसर लेके आना है। तो चलिए मैं फटाफट से जाके कंडेंसर परचेस करके लेके आता हूँ। और जब भी आप कंडेंसर परचेस करने जाए तो एक बात हमेशा याद रखें कि दुकान वाले को आपको ये नहीं बोलना है कि सिर्फ कंडेंसर दे दो, दुकान वाले को आपको ये बोलना है कि मुझे टिपकॉन कंपनी का या फिर एक हैवल्स कंपनी का या फिर किसी अच्छी कंपनी का कंडेंसर दो, क्योंकि दुकान वाला तो वही कंडेंसर देगा जिसमें उसका प्रॉफिट है। और साथ ही साथ आप ये भी ध्यान रखें कि जो भी आप माइक्रोफैराड की वैल्यू ले रहे हैं उतनी ही होनी चाहिए जितनी की उसके अंदर पहले से लगी हुई है। आपको ज्यादा वैल्यू का कंडेंसर लेके नहीं आना। जैसा कि यहाँ पे लगा हुआ था 2.25 का, तो मैं 2.50 माइक्रोफैराड का कंडेंसर यहाँ पे लगा सकता हूँ। बट अगर कोई भी आपको बोले कि सवा तीन का चार का लगा दो तो नहीं, उससे आपका fan खराब हो सकता है, ठीक है। आपको 2.50 या फिर 2.25 माइक्रोफैराड का टिपकॉन कंपनी का या फिर हैवल्स कंपनी का या फिर कोई अच्छी कंपनी का ही कंडेंसर लेके आना है। तो चलिए मैं फटाफट लेके आता हूँ। ओके, तो फाइनली मैं कंडेंसर ले आया जो कि टिपकॉन कंपनी का है और मुझे मिला है 2.50 माइक्रोफैराड का, इससे 2.25 का मुझे नहीं मिल पाया। तो अब मुझे इस कंडेंसर को लगाना है, तो मुझे यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है कि कंडेंसर की जो वायर है वो इसके अपोजिट साइड टर्मिनल पे लगी हुई है। तो अब मुझे क्या करना है, इसके अपोजिट साइड पे पहुंचना है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, टेबल को हल्का सा रोटेट कर लेता हूँ उस तरफ, ठीक है। तो चलिए थोड़ा वेट कीजिए, मैं इसको रोटेट करता हूँ एक मिनट। तो अब हम पहुंच गए टर्मिनल साइड पे। तो अब हम क्या करते हैं, इस fan का जो कंडेंसर है उसको खोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि कंडेंसर की जो दो तार है, इसमें आप देखेंगे येलो कलर की जो तार है एक ऊपर लगी है और एक नीचे लगी है fan की वाइंडिंग के साथ। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ऊपर वाला टर्मिनल खोलना है और नया जो कंडेंसर आप लेके आए उसकी एक तार आपको पुराने वाले कंडेंसर की तार को हटा के नए वाले कंडेंसर की एक तार जोड़ देनी है। और यहाँ पे आपको एक चीज याद रखनी है कि कंडेंसर के अंदर कोई भी प्लस और माइनस नहीं होता, आप उसको आसानी से कहीं पे भी जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो देखिए एक तार मैंने जोड़ दिया यहाँ पे। उसके बाद ठीक उसी तरीके से आप जो नीचे का टर्मिनल है उसको भी खोलिए और कंडेंसर की जो दूसरी तार है उसको वहां से हटा दीजिए और जो fan वाइंडिंग की जो तार वहां पे लगी हुई थी उसके साथ आप नया वाले कंडेंसर की दूसरी तार को जोड़ दीजिए और उसको वापस से वहीं पे कनेक्ट कर दीजिए, ठीक है। तो सिंपली आपको क्या करना था कि जहां जहां आपका कंडेंसर की तार कनेक्ट थी पुराने वाले कंडेंसर की, वहीं वहीं आपको नए वाले कंडेंसर की तार को कनेक्ट कर देना है और कोई भी दूसरी तार वहां से नहीं हटानी है, ठीक है। तो इस तरीके से आप कंडेंसर के कनेक्शन आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। और याद रखिए कंडेंसर का जो कनेक्शन है वो ठीक होना चाहिए, प्रॉपर होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद आप क्या कीजिए, कैप को नीचे कर दीजिए और अब आप अपने fan को चलाएंगे तो अब आपके fan की जो स्पीड होगी पहले की स्पीड के मुकाबले काफी तेज होगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अब मेरा जो fan है वो इतनी स्पीड से घूम रहा है जितनी स्पीड से पहले नहीं घूम पा रहा था। तो कंडेंसर बदलते ही इसकी स्पीड हो गई है फुल। तो इस तरीके से आप कंडेंसर को बदल सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।